तो हेलो बच्चों, अ, जैसा कि लास्ट क्लास में हम लोग कहाँ पर थे वहाँ से शुरू करते हैं। तो लास्ट क्लास में मैंने ये क्वेश्चन करवाया था आपको, अ, जिसमें हम लोगों ने potential due to charge on the surface ये निकालना सीखा था, ठीक है। तो आज हम लोग ये देखेंगे उसके आगे की कहानी, और उसके आगे की कहानी है, आज देखने जा रहे हैं net electric field intensity. E F I का क्या मतलब है? ई एफ आई का मतलब है यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, ये ई एफ आई का मतलब है, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ये मीनिंग है। अब near the surface of conductor, conductor की सरफेस के पास, तो ये एक conductor है जिस पर मान लीजिए आमने सामने कुछ चार्ज भी रखा है, इसको कुछ चार्ज दिया भी है, यहाँ पर कोई पॉइंट चार्ज भी रखा हुआ है, यहाँ पर भी कोई पॉइंट चार्ज रखा हुआ है, तमाम तरीके की बातें ऑलरेडी हो चुकी हैं, ठीक है। अब हमको करना क्या है, हमको इसकी सरफेस के बिल्कुल ऊपर, बिल्कुल ऊपर का मतलब क्या होता है, सरफेस के जस्ट ऊपर फील्ड निकालनी है, ठीक है। ये कैलकुलेट करना है कि सरफेस के ऊपर फील्ड क्या होगी, हमें ये पता करना है, ठीक है। तो जस्ट तो यहाँ पर, अ, मैंने क्या किया है, छोटा सा एक, अ, सिलेंडर लिया, बिल्कुल छोटा सा सिलेंडर, जिसकी एक सरफेस, जिसकी एक सरफेस conductor की सरफेस के जस्ट बाहर है। ये जूम करके दिखाया बच्चों, ये छोटी सी सरफेस है, ये यहाँ पर सरफेस छोटा सा सिलेंडर है, इस जगह को मैंने जूम करके दिखाया है, ऐसा इसका सिंबल होता है, इस मीनिंग इसका मतलब होता है मैंने इसको जूम किया है, ठीक है। इसको जूम करके साइड में दिखा रहा हूँ। तो ये छोटा सा सिलेंडर थोड़ा सा बड़ा दिखने लगा है और बहुत छोटा है। बहुत छोटा का मतलब अगर मैं इसको एक्स ले लूँ तो ये एक्स टेंडिंग टुवर्ड्स ज़ीरो है, इतना छोटा है, ठीक है। तो मान लेते हैं ये एक्स लिया और ये एक्स लिया और एक्स टेंडिंग टुवर्ड्स क्या है, ज़ीरो है, ठीक। अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, इसमें गॉस लॉ लगाने जा रहा हूँ। ये वाला पार्ट इनसाइड द conductor है, द conductor है ना, और अगर ये वाला पार्ट इनसाइड द conductor है, इलेक्ट्रोस्टैटिक कंडीशन में हम इनसाइड द conductor में क्या सीख चुके हैं, आपको याद है? Inside the conductor E F I क्या होती है, ज़ीरो, ये मैंने बताया हुआ है ऑलरेडी क्लास में। तो अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होती है, बाहर मान लेता हूँ इस जगह इसी पॉइंट पर, मतलब जहाँ मैंने सिलेंडर लिया है ना, बिल्कुल जस्ट इसी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू ई होगी। सर परपेंडिकुलर क्यों होगी? पहले ही बता चुका हूँ कि conductor के सरफेस पे फील्ड परपेंडिकुलर इसलिए होती है, याद दिला देता हूँ, conductor is an equipotential body, तो इसकी जो सरफेस होगी वो इक्विपोटेंशियल सरफेस होगी। और हम ये पहले ही पढ़ चुके हैं कि इक्विपोटेंशियल सरफेस के हर पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड परपेंडिकुलर होती है। तो यहाँ पर भी मैं कह सकता हूँ बच्चों कि इलेक्ट्रिक फील्ड परपेंडिकुलर होगी। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड मान लेते हैं इस पॉइंट पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू है वो है ई, ठीक है। तो ये वाला जो फेस आपको दिख रहा है इससे फ्लक्स कितना जाएगा? जीरो। इस फेस से फ्लक्स कितना जाएगा? जीरो। ये ध्यान रखिएगा ये सिलेंडर है बच्चों। ये सिलेंडर कैसा है गुरुजी? मैं बताता हूँ। ये ऐसा सिलेंडर है इस तरीके का, मतलब उसकी ये जो डिस्टेंस है ये टू एक्स है, इसका आधा पार्ट जो है शीट के अंदर है और आधा पार्ट जो है शीट के बाहर है, ठीक है। इस तरीके का सिलेंडर है। अभी समझ में आया? अब इसका ये वाला जो फेस का एरिया है ये एरिया अपन ए ले लेते हैं। तो इस सिलेंडर ने जो कंडक्टिंग शीट को कट किया होगा वो एरिया भी ए ही होगा बच्चों, होगा ना। मतलब ये वाला एरिया जिसको सिलेंडर ने कट किया है ये भी ए होगा। तो हम गॉस लॉ लगाते हैं। अब गॉस लॉ लगाने में सिलेंडर के इस डायरेक्शन से ई इंटू ए हो गया, इधर से ज़ीरो, इधर से ज़ीरो, इधर से ज़ीरो, तो टोटल फ्लक्स कितना हो गया? तो according to, according to Gauss law net E dot D A equals to charge enclosed, total charge enclosed, कितना चार्ज इनक्लोज्ड होगा बताइए जरा। तो मैंने कहा सर ये बताइए इस सिलेंडर के अंदर कितना एरिया ट्रैप हो गया है conductor की सरफेस का, तो ए एरिया ट्रैप हो गया, कितना चार्ज ट्रैप हो गया, सिग्मा इंटू ए। तो क्या मैं कह सकता हूँ sigma A divided by epsilon naught, ये बात बोली जा सकती है। अगर ये sigma A upon epsilon naught है तो हम टोटल फ्लक्स को, इस सिलेंडर वाले टोटल फ्लक्स को इधर वाली सरफेस से ज़ीरो, साइड वाली सरफेस से ज़ीरो और केवल ये वाली सरफेस से बचा, तो टोटल फ्लक्स को ई इंटू ए लिख सकते हैं। ये हुआ sigma A by epsilon naught. तो ई की वैल्यू यहाँ से आती है सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट। ये है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की वैल्यू, ठीक है। अब एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ। इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है बच्चों कि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड का पहले डायरेक्शन भी लिख ही लेते हैं। अगर डायरेक्शन के साथ लिखना तो मैं कह सकता हूँ sigma by epsilon naught N cap. N cap जो है वो क्या है? N cap is, N cap is unit vector, unit vector Unit vector along outward normal, outward normal, ठीक, ठीक है, क्योंकि सिग्मा की वैल्यू अगर निगेटिव होगी तो इनवर्ड हो जाएगा, अंदर की ओर फ्लक्स आएगा। तो मेरे हिसाब से ये बोलना सफिशिएंट है, पर्याप्त है, ठीक। अब इसमें क्या है, इसमें लोग गलती कर जाते हैं और जीवन पर्यंत कंफ्यूज रहते हैं और मुझसे डाउट भी पूछते हैं कि सर ये बताइए कि ई जो है वो, अ, अ, कई जगह sigma by two epsilon naught आप यूज़ करते हैं, कई जगह sigma by epsilon naught use करते हैं। ये डाउट पूछते हुए लोग आते हैं जो मेरे से पढ़ते नहीं हैं, जिन्होंने मेरे से नहीं पढ़ा होता है, उनकी बात बता रहा हूँ। लेकिन मेरा मानना है कि ये डाउट आने का कोई सेंस ही नहीं है, क्योंकि उन दोनों में कोई रिलेशन ही नहीं है। Sigma by two epsilon naught is the field due to sheet. Field ध्यान से सुनना, sigma by two epsilon naught is E F I due to sheet. ध्यान दीजिएगा जरा, चार्ज शीट के कारण, ठीक है। अब अगर ये शीट के कारण, और ये क्या है बच्चों, ये शीट के कारण नहीं है, ये conductor के कारण भी नहीं है। This field is not due to conductor, this field is not due to conductor alone, alone. This is, this is net field, net electric field. मतलब गुरुजी, मतलब क्या कहना चाहते हैं? अरे मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ भाई, एक सिंपल सी बात समझिएगा कि अगर यहाँ पर सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा है, इस जगह सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा है, तो यहाँ पर field sigma by epsilon naught होगी गारंटी, और ये नेट होगी। कि नेट होने का क्या मतलब है कि मतलब यहाँ पर अगर क्यू चार्ज है, क्यू वन है, यहाँ पर क्यू टू है, यहाँ पर क्यू थ्री है, ठीक है, इन सब की फील्ड इस फील्ड में शामिल है, मैं ये कहना चाहता हूँ। तो ये फील्ड कौन सी फील्ड है? केवल conductor के कारण नहीं है, ये है Q one plus Q two plus Q three plus conductor. समझ में आया? अब लोगों को डाउट आता है जब मैं ये बात बोलता हूँ। लोग मेरे से कहते हैं गुरुजी एक बात बताइए कि अगर नेट है तो मैं क्यू वन को मूव करके यहाँ पर ले आऊँ, इस जगह रख दूँ क्यू वन को, तो आपके हिसाब से अभी भी सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट रहेगी? मैंने कहा बिल्कुल रहेगी, ये तो पॉसिबल नहीं है। क्यू वन अगर यहाँ से यहाँ आया है, क्यू वन अगर कुछ चेंज हुआ है तो वहाँ पर फील्ड की वैल्यू चेंज हो जानी चाहिए। मैं कहा फील्ड की वैल्यू चेंज रहेगी अगर ये इस प्रोसेस में, in this process, in this process value of field, value of E F I on the conducting surface surface will change, will definitely change भाई, होगा चेंज अगर आप इसको, इस क्यू वन को उठा करके यहाँ ला रहे हो। बट, बट मैं क्या कह रहा हूँ उसको समझने का प्रयास करो। मैं कह रहा हूँ बट एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन जो एक्सप्रेशन है ना किसका, फील्ड का, expression will remain same, same expression same रहेगा। That means, that means sigma will change, that means sigma will change. तो अगर आप क्यू वन को उठा करके यहाँ पर लाओगे ना बच्चों, तो क्या होगा, सिग्मा चेंज हो जाएगा, एक्सप्रेशन सेम रहेगा। ये बात क्लियर हो गई? ठीक है, मैं अपने इस आईपैड को इस साइड रख लेता हूँ, ठीक है ना, अभी क्लियर? ठीक, ये बात समझ में आ गई सभी लोगों को? मेरे हिसाब से इसमें अब कोई डाउट नहीं रह गया होगा। और इस बात को बिल्कुल क्लियर रखना, आगे चल करके ये तुम्हारे लिए बहुत काम की चीज़ बनेगी कि ये फील्ड बच्चों, ये फील्ड नेट फील्ड होती है। क्या होती है बच्चों? ये फील्ड नेट फील्ड होती है। समझ में आ गई बात? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और ये समझने का प्रयास करते हैं कि इस conductor की नेट फील्ड से हम क्या-क्या फ़ायदे उठा सकते हैं। तो फ़ायदे बहुत सारे हैं, हम उन फ़ायदों पे आएँगे, निश्चिंत रहिए। लेकिन सबसे पहले, उसके पहले एक क्वेश्चन हम करने जा रहे हैं और वो क्वेश्चन है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर, हालाँकि इसमें एक चीज़ और मैं बताना भूल गया हूँ, अगर मैं बताना चाहूँ तो एक चीज़ और है, वो ये जो कि इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर में यूज़ होगी एक्चुअली में, तो मैं पहले वो बता देता हूँ। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर में क्या है, होता क्या है बच्चों, क्या किया जाए पहले बता दिया जाए, समझते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर क्यों होगा। जैसे मान लीजिए एक रिंग में, एक रिंग में आप plus Q charge, plus Q charge, plus Q charge, plus Q charge, चार चार्ज रखे हैं। ये तीनों मिल करके किसी एक को बाहर की ओर फोर्स लगाएँगे, नहीं लगाएँगे? अगर सिमिलर चार्ज है तो सब पर बाहर की ओर लगाएँगे, नहीं लगाएगा। इसी तरीके से अगर मैं स्फीयर लूँ तो हर एक पॉइंट चार्ज पर, हर एक डी क्यू पर बाहर की ओर फोर्स लगेगा, उसके कारण से जो प्रेशर जनरेट होता है उसे इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर कहते हैं। हम इस इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर को कैलकुलेट करने जा रहे हैं इन केस ऑफ conductor, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, मतलब जो पिछली वाली बात बताई थी ना, एक अनदर प्रूफ बताने जा रहा हूँ सेम चीज का, ध्यान से देखेगा।
सेम चीज़ का प्रूफ चाहें तो हम अब वापस आकर के यही इसी पेज पे निकालते हैं ताकि इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर में सिर्फ प्रेशर की बात कर पाएँ। ध्यान दीजिएगा, क्या proof, net field, net field on the surface of conductor from outside is sigma by epsilon naught. Net field होती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसको प्रूफ करने जा रहा हूँ। मैं कहता हूँ भाई ध्यान से सुनना, इसको मैं कट कर लेता हूँ, एक बार रुक जाना, हम्म। ठीक है। नेट फील्ड अगर मैं बात करता हूँ तो इसको दो पार्ट में डिवाइड करता हूँ, दो पार्ट में डिवाइड करता हूँ। ये देखिए मैंने क्या किया, ये छोटा सा आ, वो है एक पैच जो पहले लिया था, ठीक। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इस पैच को निकाल दे रहा हूँ, मतलब, मतलब ये कि यहाँ पर इस पैच को डिलीट कर दीजिए। दो पार्ट में बॉडी को ब्रेक किया मैंने, ध्यान दीजिएगा, और सेकंड पार्ट में सिर्फ ये पैच ही है, ये सिर्फ ये पैच है बस, और कुछ है ही नहीं। ये बॉडी तो सिर्फ मैंने दिखाई है कि बॉडी का हिस्सा है। तो मैंने क्या किया है, मैंने, अ, बेसिकली इस पैच दो पार्ट में देखने जा रहा हूँ फील्ड, सिर्फ पैच के कारण और रिमेनिंग पार्ट के कारण, ठीक है। इन दोनों को अगर मिक्स कर देंगे तो टोटल फील्ड आ जानी चाहिए। मैंने कहा एक चीज़ जो मेरे हिसाब से आपने पढ़ी है और मैंने पढ़ाई भी है कि चार्ज फ्री रीजन में, in a charge free region, charge free region, free region E F I, E F I is continuous. In a charge free region E F I is continuous, ठीक है। एक चार्ज फ्री रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड जो है इंटेंसिटी वो कॉन्टिन्यूअस होती है। अब कॉन्टिन्यूअस होने का मतलब क्या हुआ, ये देखना जरा ध्यान से बच्चों, ये चार्ज फ्री रीजन है, एक मिनट, ये वाला रीजन चार्ज फ्री रीजन है, यहाँ कोई चार्ज नहीं है, जो था वो मैंने साइड अलग कर दिया है, ठीक। तो ये रीजन चार्ज फ्री हो गया। मैं कहना चाहता हूँ कि अगर मैं इसको ए इस जगह को मान लीजिए x बराबर ए कहता हूँ, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की value x tending towards A minus पर और इलेक्ट्रिक फील्ड की value x tending towards A plus पर और इलेक्ट्रिक फील्ड की value x equals to A पर तीनों पर सेम होनी चाहिए अगर आप लोगों ने कॉन्टिन्यूटी पढ़ी है तो। अगर आप लोगों ने कॉन्टिन्यूटी पढ़ी है तो ये पता होना चाहिए कि x बराबर a के जस्ट अंदर, x बराबर a पर और x बराबर a के जस्ट बाहर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू सेम होनी चाहिए। ये कॉन्टिन्यूअस फील्ड का मतलब होता है। जिनको नहीं पता वो इतनी बात जान लें, ठीक है। तो मान लेते हैं कि वो फील्ड जो जस्ट अंदर जस्ट बाहर है उसका नाम है ई वन। ये अंदर भी वही बाहर भी वही, तो बीच में मैंने ई वन बना दिया, ठीक है बच्चों। अब आगे सुनना, अब आती है ये शीट। कौन सी शीट? ये वाली। ये चार्ज शीट पर चार्ज की वैल्यू कितनी है? सिग्मा। और किसी चार्ज शीट के कारण, किसी चार्ज शीट के कारण, ध्यान से सुन लेना मेरी बात को भाई, ये मैं ये आपसे ये कह रहा हूँ कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर है वो केवल खुद के कारण नहीं है, कोई चार्ज भी हो सकता है, वो भी हो सकता है, सबके कारण है, ठीक है। अ, मतलब अगल बगल आजू बाजू चार्ज रखे हैं, वो सब कुछ है, उसके बाद भी इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर होगा, ये जान लीजिए, ठीक है। तो जरा ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर अगर सिग्मा चार्ज डेंसिटी है तो याद करिए मैंने जब डिस्क के कारण फील्ड बताई थी, अगर किसी ने मेरा ये लेक्चर नहीं देखा तो वो लेक्चर जरूर देख ले। मैंने कहा था डिस्क के बिल्कुल सरफेस पे पहुँच जाएँ तो फील्ड की value sigma by two epsilon naught होगी, अगर बिल्कुल सरफेस पे पहुँच जाएँ, क्योंकि एंगल जो है वो theta tending towards pi by two आता था, वैसे फील्ड की वैल्यू हुआ करती थी sigma by two epsilon naught one minus cos theta, ये फील्ड की वैल्यू हुआ करती थी। मैंने कहा अगर बिल्कुल ऊपर चले जाएँ तो, और ये एलिमेंट छोटा सा डीए भी है तो भी इस डीए एलिमेंट के ऊपर field sigma by two epsilon naught इस साइड होगी, और अगर मैं बोलूं कि इसके जस्ट लेफ्ट में बोलूं तो sigma by two epsilon naught इधर होगी, क्योंकि दोनों तरफ से देखने पर वो लगभग सेम ही है, ठीक। तो इसके कारण फील्ड की अगर मैं बात करूं, इस डिस्क के कारण, तो sigma by two epsilon naught इस side, sigma by two epsilon naught इस साइड, ये फील्ड आ गई, ठीक। इन दोनों को ऐड करने के बाद, इसको और इसको ऐड करने के बाद ये बॉडी बन जाती है, तो फिर और field principle of superposition follow करती है, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, यहाँ अंदर कितनी है फील्ड? ई वन है। यहाँ अंदर कितनी है? Sigma by two epsilon naught है। तो अगर मैं यहाँ नेट देखूँ तो इस साइड आएगी ई वन और इस साइड आएगी sigma by two epsilon naught, लेकिन net field inside the conductor क्या होती है बच्चों? जीरो। अब अगर बाहर की बात करूँ, यहाँ पर sigma by two epsilon naught plus E one, तो अंदर conductor, field inside the conductor E F I E F I inside the conductor, conductor is zero. ठीक, तो यहाँ पर देखिए जरा ध्यान से, एक तरफ ई वन है और एक तरफ sigma by two epsilon naught है, that means E one minus sigma by two epsilon naught magnitude wise बराबर जीरो होने चाहिए। तो ई वन की वैल्यू कितनी आ गई, sigma by two epsilon naught, ये आ गई। अब आते हैं just outside the conductor, just outside the conductor, वहाँ पर टोटल फील्ड क्या हो जाएगी, ई नेट की वैल्यू बोलिए, ई नेट की वैल्यू आ जाएगी E one plus sigma by two epsilon naught. जरा देखिए तो सही, ई वन की वैल्यू कितनी है, sigma by two epsilon naught plus sigma by two epsilon naught. Total field कितनी आ गई, सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट। मैंने वापस से प्रूफ कर दिया कि net field just outside the surface, net field just outside the surface is sigma by epsilon naught. Check कर सकते हैं, इसमें कोई डाउट हो तो मेरे हिसाब से कमेंट सेक्शन में ज़रूर से डाल दीजिएगा, ताकि मैं अगला वीडियो जब बनाऊंगा तो उसमें आपका ये डाउट क्लियर कर दूंगा। ठीक है बच्चों, क्लियर हो गई बात मेरे हिसाब से। अब एक इंटरेस्टिंग फैक्ट सुनिए जो हम इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर में आपको बताने जा रहे हैं। ठीक, वो इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि अगर मैं बात करूं इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर की, तो इसी डायग्राम को मैं वापस ले आता हूँ, सेम डायग्राम को वापस ले आता हूँ। ध्यान से देखिएगा जरा, ये, ये पूरा उठा करके ले आता हूँ, ये पूरा उठाता हूँ यहाँ से, ठीक है, इसको यहाँ पर चिपका देता हूँ इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर में। हम्म, अब जरा ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर ये बताइए, इस एलिमेंट को, इस एलिमेंट को आप यहाँ पर रखने जाएंगे, जब रखेंगे तो ही तो ये वाली बॉडी कंप्लीट बन पाएगी। जब इस एलिमेंट को वहाँ रख देंगे तो बॉडी कंप्लीट बन जाएगी। अच्छा, इस एलिमेंट पर चार्ज कितना है बच्चों, sigma into A. Charge on the element, on the element कितना है, sigma into D A charge है। ठीक, अच्छा, किस फील्ड में रखने जा रहे हो, किस फील्ड में रखने जा रहे हो इस चार्ज को, तो charge is kept in external, खुद के कारण नहीं, एक्सटर्नल फील्ड, खुद के कारण होती तो गड़बड़ हो जाता। एक्सटर्नल फील्ड क्या, E one, charge is kept in external field E one.
खुद के कारण भी अगर मैं रख बोलूँगा तो मैं बता ही नहीं सकता, क्योंकि उसको रखने के बाद उसी के ऊपर कितनी फील्ड है तो बता ही नहीं जा सकती। तो ई वन में रखा जा रहा है तो फोर्स आउटवर्ड कितना लगेगा, तो फोर्स बराबर होगा डी एफ बराबर, देख लीजिए ध्यान से, ई वन बाहर की ओर फील्ड है, इसमें आप ये एलिमेंट रखने जा रहे हैं तो ई वन के डायरेक्शन में अगर ये पॉजिटिव चार्ज है तो फोर्स लगेगा बच्चों। कितना फोर्स लगेगा? फोर्स लगेगा E one into sigma D A. अब ई वन की वैल्यू कितनी है? Sigma by two epsilon naught into sigma D A. ये बात हमको पता है पहले से ही कि जो फील्ड थी, अगर आपको थोड़ी देर पहले याद हो तो ये फील्ड का डायरेक्शन जो आया था sigma by two epsilon naught और सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट, ये सब नॉर्मल ही होंगे सरफेस के, ये हम पहले देख चुके हैं। यानी कि जो डी एफ है वो परपेंडिकुलर है, इसको अगर एरिया से डिवाइड कर दे तो प्रेशर कह सकते हैं, अगर हर जगह परपेंडिकुलर होने की गारंटी है तो। तो sigma square by two epsilon naught, ये है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर। ये क्या है बच्चों? इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर किसी भी पॉइंट पर, किसी भी पॉइंट पर जहां पर चार्ज डेंसिटी की वैल्यू सिग्मा है तो। अब ऐसा हो सकता है कि अगर यूनिफॉर्मली चार्ज है तो यूनिफॉर्म प्रेशर होगा, नॉन यूनिफॉर्मली चार्ज है तो नॉन यूनिफॉर्म प्रेशर होगा। वो डिपेंड करता है सिग्मा कैसा डिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब जिस पॉइंट पर चार्ज डेंसिटी सिग्मा है उस पॉइंट पर। तो at point, at point where charge density is, where charge density is, is sigma. अब इस पर बेस्ड जो है कुछ क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं हमसे, ठीक है। तो जरा वो क्वेश्चन भी देख लेते हैं, वो क्वेश्चन कैसे किए जाएं इसको भी समझ लेते हैं, ठीक है। तो करते हैं क्वेश्चन एक। तो क्वेश्चन है ये, एक कंडक्टिंग स्फीयर है, तो इस पर चार्ज दिया और सिग्मा जो है वो उसकी चार्ज डेंसिटी है और रेडियस है आर। रेडियस क्या है बच्चों? आर। तो क्वेश्चन ये है, ये क्या है? कंडक्टिंग शेल है, ठीक है। और जब इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की बात करेंगे तो हम बाकी फोर्स को ध्यान नहीं रखेंगे, मतलब आपस में मॉलिक्यूल्स कितना लगा रहे हैं, नहीं, सिग्मा चार्ज डेंसिटी के कारण, है ना। तो हमसे बोला जा रहा है कि find the electrostatic force, electrostatic force applied by lower half, lower half on the upper half, on the upper half. तो ये lower half, lower half upper half पर कितना फोर्स लगाएगा हमको ये कैलकुलेट करना है। ठीक बच्चों, चलिए साहब देख लेते हैं कैसे निकाला जाए। अब इस क्वेश्चन के बाद वीडियो को पॉज करिएगा, ट्राई करिएगा खुद से, है ना। और अगर आपके पास टाइम सफिशिएंट है तो एक घंटे कोई और सब्जेक्ट पढ़ करके फिर से ट्राई करिएगा, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर का यूज़ होना है ये तो बात आपको पता ही है। उसके बाद इसका सोल्यूशन देखिएगा, ठीक है। तो अब मैं सोल्यूशन बताने जा रहा हूँ इसका, ध्यान से सुनिएगा। सोल्यूशन है इसका, ध्यान से सुनिएगा। Net force, net force on, on upper half is equal to the force applied by lower half. पहले तो ये जान लीजिए कि मतलब सर, अरे भैया कोई चीज़ खुद पर फोर्स लगा सकती है क्या? नहीं लगा सकती। अगर कोई चीज़ खुद पर फोर्स नहीं लगा सकती तो जो इस पर नेट फोर्स लग रहा है, मैं कहता हूँ उसमें दो चीज़ों का फोर्स शामिल है, इसका और इसका खुद का। लेकिन खुद तो कोई चीज़ लगा नहीं सकती, तो इसका मतलब जो भी नेट फोर्स में आएगा वो नीचे वाले के कारण ही तो आएगा, ठीक है। तो नेट फोर्स निकालते हैं, वो अपने आप नीचे वाले के कारण ही होगा। तो फोकस हमारा चेंज हो गया। अब हम क्या करने जा रहे हैं बच्चों, सिर्फ नीचे नेट फोर्स अपर हाफ पर निकालने जा रहे हैं। ये हमारा अपर हाफ है, ऊपर वाला पार्ट है, इस पर हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स निकालने जा रहे हैं, ठीक। यहाँ पर फिर से वही प्रेशर की बात करते हैं, ध्यान से सुनिएगा सभी लोग। तो यहाँ पर एक डीए पैच लिया, इस डीए पैच पर बाहर की ओर कितना फोर्स लगेगा अगर सिग्मा चार्ज डेंसिटी है तो। तो मैंने कहा भैया बाहर की ओर जो फोर्स लगेगा वो प्रेशर इंटू डीए लगेगा। इसी तरीके से मैं हर एक पैच पर प्रेशर इंटू डीए फोर्स निकाल लूँ और सबको ऐड कर दूँ, तो बच्चों कौन से कंपोनेंट ऐड होंगे और कौन से कंपोनेंट कैंसिल होंगे, क्या आप ये बता सकते हो? बिल्कुल बता सकते हैं। वो कंपोनेंट जो हॉरिजॉन्टल आएँगे वो कैंसिल होते चले जाएँगे, क्योंकि हर एक पैच के अपोजिट एक दूसरा पैच मौजूद है। तो हॉरिजॉन्टल है तो कैंसिल होगा, और ये वाले जो अगर मैं इसको वाई एक्सिस बोलता हूँ तो जो वाई एक्सिस के अलोंग है वो सारे के सारे ऐड होंगे, ठीक है ना। तो मैं कह सकता हूँ कि total force F net is integration of P D A cos theta for complete sphere.
ये बोला जा सकता है। लेकिन एक इंटरेस्टिंग बात सुनिए जरा, अगर मैं इस डीए एलिमेंट को देखूं, थोड़ा सा ढंग से डिटेल में बनाता हूं, ये डीए एलिमेंट थोड़ा बड़ा बना रहा हूँ, ठीक है, ये डीए एलिमेंट है, ये थीटा एंगल है, तो जरा ये एंगल देखिएगा, ये वाला एंगल कितना होगा, देखिए साहब, ये एंगल थीटा तो ये एंगल भी थीटा, और ये एंगल थीटा तो ये एंगल भी थीटा, ठीक। इसका मतलब ये डीए जो है बच्चों, ये जो डीए है वो हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल बना रहा है, या फिर ये कह सकते हैं डीए एरिया वेक्टर जो है वो वर्टिकल से थीटा एंगल बना रहा है। तो क्या मैं कह सकता हूँ इसका प्रोजेक्शन, इस डीए एरिया का projection, projection on XZ plane, on projection on XZ plane, ये डीए कॉस थीटा होगा बच्चों, होगा कि नहीं होगा? ये जो प्रोजेक्शन आपको दिख रहा है, ठीक। दैट मीन्स मैं कह सकता हूँ कि एक मिनट बच्चों रुकिएगा जरा, दैट मीन्स मैं कह सकता हूँ कि डीए कॉस थीटा में अगर मैं बोलूँ पी यूनिफॉर्म है, जो कि बोला गया है चार्ज शेल जो है वो यूनिफॉर्मली चार्ज है क्योंकि कोई और बॉडी नहीं है, तो पी बाहर आ गया, integration D A cos theta, that means integration of projection area. अगर मैं सारे प्रोजेक्शन एरिया का इंटीग्रेशन कर दूं इसी तरीके से तो ये वाला एरिया आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, और ये वाला एरिया बच्चों होगा कितना, पाई आर स्क्वायर होगा। अब यहाँ पर मैं पी की वैल्यू डाल देता हूँ, P is sigma square by two epsilon naught into pi r square. This is the force applied by lower hemisphere on upper hemisphere. ठीक है बच्चों, तो ये है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर का एक यूज, एक एप्लीकेशन। वैसे बहुत सारे एप्लीकेशन इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर से रिलेटेड पूछे जा सकते हैं, जैसे कि मैं एक और क्वेश्चन पूछ सकता हूं कि अगर एक बबल है, ठीक है, सोप बबल है, सोप बबल इन एयर, ये है सोप बबल इन एयर। अब आप एक बात समझिएगा, सिग्मा चार्ज डेंसिटी अगर यूनिफॉर्म है तो प्रेशर को conductor होने से मतलब है या उस तरीके के चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होने से मतलब है? फोर्स तो चार्ज के कारण लग रहा है ना, फोर्स ये थोड़ी देख रहा है कि conductor है या नहीं है, फोर्स कह रहा है चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन से मतलब है। तो अगर मैं कहूँ यूनिफॉर्म चार्ज किसी और स्फेरिकल शेल पे डाल दूँ तो भी तो वही प्रेशर आएगा। तो ये सोप बबल इन एयर है, ठीक है, इसका सिग्मा जो है वो है सरफेस चार्ज डेंसिटी, ठीक है, और एस है सरफेस टेंशन। एस क्या है? सरफेस टेंशन, ठीक है। इसका रेडियस आर है और हमसे बोला गया है कि एक्सेस प्रेशर क्या होगा, find excess pressure, find excess pressure inside the bubble, inside the, inside the bubble. ये हमसे पूछा जा रहा है बच्चों कि एक्सेस प्रेशर कितना होगा। मैं कहा ठीक है भाई देख लेते हैं एक्सेस प्रेशर कितना होगा। तो फिर से वही चीज़, सेम चीज़ आने वाली है, ध्यान दीजिएगा जरा। सिग्मा सरफेस चार्ज के कारण अगर मैं, अगर आपने सरफेस टेंशन ढंग से पढ़ा है, ठीक है, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो है वो ऊपर की ओर लग रहा है और सरफेस टेंशन के कारण लगने वाला फोर्स एक दूसरे की ओर लगता है, एक दूसरे को पुल करते हैं, पुलिंग फोर्स होता है। दैट मीन सरफेस टेंशन के कारण जो है वो फोर्स अंदर की ओर आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से फो-, अ, जो, अ, फोर्स होगा वो बाहर की ओर होगा। हमें पता है दोनों प्रेशर, अगर याद हो तो अंदर की ओर अगर मैं मानूं एक्सेस प्रेशर, मतलब अंदर की ओर प्रेशर ज़्यादा है, क्योंकि अगर सब लोग एक दूसरे को खींचेंगे तो अंदर प्रेशर ज़्यादा होगा और धक्का देंगे तो गड़बड़ हो जाएगा, सब टूट के गिर जाएँगे, लेकिन सरफेस टेंशन ने सबको पकड़ रखा है, ठीक है। इसको यूँ भी सोच सकते हो कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के कारण जो है वो बाहर फोर्स लग रहा है एफ ई, और सरफेस टेंशन के कारण अंदर लग रहा है, और सरफेस टेंशन के कारण फोर्स नेट जो है वो अंदर की ओर ज़्यादा लग रहा है, इस कारण से बबल बबल की तरह बना हुआ है, वरना जो है ये फूट जाता है ना, इतना ज़्यादा सरफेस चार्ज यानी कि बहुत कम होगा। तो नेट की अगर बात करें तो इलेक्ट्रोस्टैटिक जो फोर्स है वो प्रेशर को कम कर रहा है भाई, बढ़ा नहीं रहा, कम कर रहा है, ठीक है। तो माइनस करने से काम चल जाएगा। अगर मैं डायरेक्ट सोचूं तो मैं बोलूँगा फोर एस बाई आर पहले था, ठीक है, इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दीजिए sigma square by two epsilon, ये हो गया आंसर, ठीक है बच्चों। तो ये था इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर से रिलेटेड बातें, ठीक है। अब इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर खत्म होने के बाद, मतलब इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, सारे क्वेश्चन मैं करा भी दूँगा तो कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि खुद का थॉट प्रोसेस आपको डेवलप करना चाहिए। अब हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो बड़ा फेमस भी है और बहुत सारे बच्चे इसमें परेशान रहते हैं, वो है conductor with cavity. Now conductor with cavity में मैंने इसको क्या किया है, दो पार्ट में ब्रेक किया है। पहला part case one when there is no charge inside the cavity, दूसरा part case two when there is some charge inside the cavity. तो सबसे पहले पहला पार्ट देखते हैं, मतलब एक conductor है, ठीक है, उसके अंदर एक कैविटी है, लेकिन अंदर कोई चार्ज नहीं है, अंदर कोई क्या नहीं है, चार्ज नहीं है। तो हम क्या कहेंगे, हम अभी ये पढ़ने जा रहे हैं, जरा ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। सबसे पहले conductor विद कैविटी का मतलब क्या है, मतलब आप इसको इमेजिन कर सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पे, आ, कंडक्टिंग शेल, कंडक्टिंग शेल बोल सकते हैं, है ना भाई। कंडक्टिंग शेल भी तो conductor विद कैविटी है, है कि नहीं है? बिल्कुल है, ठीक ठीक है। Conductor विद कैविटी में हम अगर बात करें तो conductor विद कैविटी में अंदर फील्ड कितनी होगी एक बार ये देख लेते हैं, ठीक है। और मतलब इसमें पहले मैं क्या करता हूँ, पहले मैं आपको स्टेटमेंट लिखता हूँ, ठीक है, फिर इसके प्रूफ के बारे में बात करेंगे। तो स्टेटमेंट है बच्चों, पहला स्टेटमेंट, ये conductor का मीट है, ये दिस इज मीट, ठीक है। तो first statement is E equals to zero inside the cavity. Second statement है sigma equals to zero on the surface of cavity, on the surface of cavity. दो स्टेटमेंट है, ठीक है। कैसे टैकल करें इन दोनों स्टेटमेंट को, तो थोड़ा सा पॉज करिएगा वीडियो को मेरे और सोचिएगा बैठ करके, आप सोच सकते हैं जितने भी conductor की प्रॉपर्टी पढ़ाई है। तो पहला वाला ध्यान से सुनिएगा, if there is EFI inside the conductor, then there must be, be potential difference, there must be potential difference between, between two points of conductor, between two points of conductor, which is not possible. ये कैसे साहब, कि देखिए कैसे, अगर यहाँ पर फील्ड है, अगर यहाँ पर फील्ड है, अगर यहाँ पर फील्ड है तो फील्ड लाइंस होंगी, ठीक है। फील्ड लाइंस होंगी तो मान लेते हैं कोई फील्ड लाइन को इमेजिन करते हैं, ए से शुरू होती है और परपेंडिकुलरली ख़त्म होनी है तो बी पर ख़त्म होती है, एक ही जगह पर ख़त्म हो नहीं सकती, क्यों? क्योंकि तुम्हें पता होगा क्लोज लूप बनाती नहीं है फील्ड लाइंस, पहले ही बताया जा चुका है। और अगर ये हुआ तो मैं इस पर ई डॉट डी एल अगर कैलकुलेट करूँगा, छोटा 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 हर पॉइंट पर, ये ई लिया और ये डी एल लिया, फिर आगे ई लिया, फिर डी एल लिया, फिर आगे ई लिया, फिर डी एल लिया, फिर आगे ई लिया, फिर डी एल लिया। मतलब देखो अगर ध्यान से हर समय ई और डी एल लेते जाएँ फील्ड लाइन के अलॉन्ग तो पॉजिटिव आएगा कि नहीं आएगा, ठीक। तो नॉन जीरो आ गया। नॉन जीरो आने का मतलब क्या होता है, Potential डिफरेंस आ गया, V A minus V B is not equal to zero, which is not possible.
ठीक है, चलिए सिग्मा जीरो समझा जाए। सिग्मा जीरो समझते हैं जरा क्यों होगा। सिग्मा जीरो इसलिए होगा बच्चा पार्टी कि मान लीजिए फिर से conductor है, ये मीट है। अब एक काम करिए, एक गॉसियन सरफेस लीजिए या सिग्मा मान लीजिए। पहली बात तो नेट एक गॉसियन सरफेस ली conductor के मीट के अंदर, तो ई जीरो होता है, तो closed integral E dot D A zero हो गया, क्योंकि हर पॉइंट पर ई जीरो है, हर पॉइंट पर ई जीरो है, तो closed integral E dot D A इस क्लोज्ड सरफेस के लिए जीरो होगा। इसका मतलब क्यू नेट जीरो होगा। इसका मतलब अगर, अगर सिग्मा है तो कुछ पर माइनस होना चाहिए, कुछ पर प्लस होना चाहिए, और यदि ऐसा हुआ तो फील्ड लाइन होगी जो प्लस से शुरू होंगी, माइनस पे ख़त्म होंगी, which is again not possible. ठीक है ना। That means sigma must be zero on the surface inside the conductor. ठीक है, और इसको यूँ भी सोच सकते हैं, अभी भी थोड़ी देर पहले पढ़ा है, ई बराबर सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट, पढ़ा है ना नेट फील्ड। अगर मैं कह रहा हूँ ई जीरो है तो सिग्मा भी तो जीरो ही होगा, इसको डायरेक्ट भी कह सकते हैं। तो बच्चों ये था आज का लेक्चर। नेक्स्ट क्लास में मैं conductor विद कैविटी पढ़ूँगा, लेकिन या पढ़ाऊँगा, लेकिन सेकेंड केस लूँगा अगर कैविटी के अंदर चार्ज है तो क्या-क्या बातें हो सकती हैं, ये सारी बातें नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करूँगा। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।